Hello students, आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे Class 9 का topic universal law of gravitation, जिसे हम Newton's law of gravitation भी कहते हैं। तो चलिए आइए उसके बारे में देखते हैं। आज हम यहाँ पे बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो हमारा, जो कि अभी हमने आपको बताया। आइए तो चलिए उसको देखते हैं कि उसके बारे में क्या है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, यूनिट क्या होती है, उसके फॉर्मूले का डेरिवेशन क्या है, सब यहाँ पे उसको देखते हैं। तो ये हमारा है universal law of gravitation. This is universal law of gravitation also or Newton's law of gravitation or Newton's law of gravitation. Universal law of gravitation और Newton's law of gravitation. Universal law of gravitation को हम ये भी कहते हैं कि this is also known as Newton's law of gravitation. ये हमारा ये कहता है कि हमारे स्पेस में या हमारे अर्थ पे जो भी बॉडीज़ हैं वो एक दूसरे को जो है एक फोर्स के साथ अट्रैक्ट करती हैं। वो एक दूसरे को एक फोर्स के साथ अट्रैक्ट करती है जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है product of their masses and it is inversely proportional to the square of the distance r between them. तो ये हमारा जो स्टेट करता है, it is directly proportional to the product of their masses.
एक तो फर्स्ट पॉइंट इसका ये हो गया है। दूसरा पॉइंट <coughs> एक्सक्यूज मी, ये कहता है it is inversely proportional, it is inversely proportional to the square of the distance, square of the distance r between them। ये दो इसके स्टेटमेंट हैं जिसके बेस पे हम इस फॉर्मूले को डिराइव करते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं। ये हमारी एक बॉडी है जो हम सपोज कर ले रहे हैं कि ए है, दूसरी बॉडी जो है कि बी है। इनका जो मास है, ए बॉडी का मास m1 है, बी बॉडी का मास m2 है, और इनके जो बीच का डिस्टेंस है ये हमने r suppose कर लिया है। इनके बीच के डिस्टेंस को हमने r suppose कर लिया है। <coughs> तो हमारा देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट क्या बोलता है, it is directly proportional to the product of their masses, यानी इन पे जो <coughs> फोर्स लग रहा है वो directly proportional to the product of their masses. हमने पहले बताया कि हर एक बॉडी दूसरे पे फोर्स एग्जर्ट करती है, तो इनके बीच का जो फोर्स लगेगा वो होगा F is directly proportional to the product of their masses। तो ये हो जाएगा m1 into m2। इसे हम सपोज कर लेंगे हमारा ये फर्स्ट इक्वेशन है। क्या दिया हुआ है, it is directly proportional to the product of their masses, यानी जो फोर्स लग रहा है कि जो फोर्स एक बॉडी दूसरे बॉडी पे एग्जर्ट कर रही है वो है <coughs> F is directly proportional to the product of their masses, which is equation number 1। अच्छा, सेकंड क्या कह रहा है, अब जो इस यहाँ पे इन दोनों के बीच में फोर्स लग रहा है, ये इनका जो डिस्टेंस है इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है और उसका स्क्वायर भी है, यानी F is inversely proportional to 1 upon r square. एक तो ये हो गया है कि F is directly proportional to m1 m2, F is inversely proportional to 1 upon r square. अगर हम इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन कर दें, अगर हम इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन कर दें, अगर <coughs> यहाँ पे हम देखें Combining 1 and 2, अगर हम देखें कि हम इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन करते हैं तो हमें जो मिलेगा वो F is directly proportional to m1 m2 upon r square। थोड़ा सा इसको यहाँ पे कर लें। F is directly proportional to m1 m2 upon r square। अब ये है, अब यहाँ पे जो प्रोपोर्शनैलिटी साइन है हमें इसे रिमूव करना है। तो जब किसी भी प्रोपोर्शनैलिटी को साइन को रिमूव करते हैं तो हम उसे कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे हमने किया F is equal to G m1 m2 upon r square। G यहाँ पे प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है, G जो यहाँ पर है प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट, G यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है। हमने इस प्रोपोर्शनैलिटी को साइन को रिमूव करके G यहाँ पे लगा दिया। अब ये एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है, तो ये एक फॉर्मूला यहाँ पे डिराइव हो गया है जो कि एक बॉडी दूसरे बॉडी पे कितना फोर्स एक्सर्ट करती है वो ये है, F is equal to G m1 m2 over r square, F is equal to G m1 m2 over r square। अब यहाँ पे हम थोड़ा देखेंगे कि हमारी G की यूनिट क्या है, G की यूनिट हमारी क्या है और G की वैल्यू जो है वो क्या है। G की वैल्यू जो एक्सपेरिमेंटली फाउंड की गई है 6.67 into 10 to the power -11 newton metre square by kg square। लेकिन उससे पहले हम G की यूनिट देखते हैं। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं थोड़ा unit of G, unit of G। तो देखिए G का यूनिट हम जो निकालेंगे यहाँ पे, तो यहाँ से G हो जाएगा F R square upon m1 into m2। इस G को हम थोड़ा सा यहाँ पे कर देते हैं, ये हो गया है। अब देखिए ये यूनिट कैसे लिखेंगे। फोर्स का जो यूनिट होता है वो न्यूटन, डिस्टेंस है, डिस्टेंस की एसआई यूनिट है मीटर, तो metre into metre, metre into metre. और मास की जो एसआई यूनिट होती है वो केजी होती है, तो यहाँ पे लिख देंगे केजी इंटू केजी, तो ये हो जाएगा newton metre square upon kg square. तो ये जी की हमारी यूनिट है।
जी के हमारी ये यूनिट आ गई newton metre square by kg square. हमने बता दिया कि इसको कैसे यहाँ से हमने निकाला है। हमने सबकी एसआई यूनिट लिख लिया है यहाँ पे। फोर्स की जो एसआई यूनिट है वो न्यूटन है, उसको हम एन से डिनोट करते हैं। डिस्टेंस का जो हमारा है वो मीटर है एसआई यूनिट। ये फोर्स का एसआई यूनिट है, डिस्टेंस का एसआई यूनिट है ये। और मास का अगर देखें तो केजी एसआई यूनिट। तो ये तीन चीज़ हो गया यहाँ पे। उसके बेसिस पे हमने जी की वैल्यू यहाँ पे <coughs> लिख ली है। जी की जो वैल्यू एक्सपेरिमेंटली फाउंड की गई है वो आई है 6.67 into 10 to the power minus 11 newton metre square over kg square, newton metre square over kg square. ये जी की वैल्यू एक्सपेरिमेंटली फाउंड की गई है। न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते वक्त हम इस जी की वैल्यू को यूज़ करेंगे, इस जी की वैल्यू को वहाँ पे यूज़ करना है। <coughs> तो ये फॉर्मूला हमने डिराइव कर लिया कि एक बॉडी दूसरे बॉडी पे कितना फोर्स एग्जर्ट करेगी। एक बार इसको फिर से मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे जो टॉपिक है उसका नेम है universal law of gravitation, जिसे हम Newton's law of gravitation भी बोलते हैं। तो यहाँ पे जो हमने 2 पॉइंट्स लिखे कि force exerted by one body on the another body is directly proportional to the product of their masses and force exerted one body to another body is inversely proportional to the square of the distance r between them। तो यहाँ पे हमने टू मासेस लिए हैं ए बी, एक का ए का मास m1 है, बी का मास m2 है। इनके बीच का डिस्टेंस हमने r suppose कर लिया है, इनके बीच का डिस्टेंस हमने r suppose कर लिया है। अब जो फर्स्ट स्टेटमेंट बोल रहा है कि it is directly proportional to the product of their masses, so F is proportional to m1 into m2, जो कि यहाँ पे m1 m2 से डिनोट किया गया है।
And F is inversely proportional to the square of the distance r between them. So F is proportional to inversely proportional to 1 by r square. ये हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट है, ये इक्वेशन नंबर 2 है। इन दोनों को हमने कंबाइन कर दिया, यहाँ पे हमने दिखाया है कंबाइनिंग 1 एंड 2। कंबाइन करने के बाद F is directly proportional to m1 m2 upon r square. जब भी कोई फॉर्मूले में जब हम डिराइव करते हैं कोई प्रोपोर्शनैलिटी साइन आता है, उसको रिमूव करने के लिए एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं, जो कि यहाँ पे g हमने लिया है प्रोपोर्शनैलिटी ऑफ कांस्टेंट। उसके बाद यूनिट हमने <laughs> देखा कि एक्सक्यूज मी, g की यूनिट क्या है। g की यूनिट यहाँ पे क्या है, हमने फोर्स की यूनिट देखा, फोर्स की एसआई यूनिट न्यूटन है, मास की केजी और डिस्टेंस की जो कि हमने यहाँ पे लिया है उसका होता है मीटर। यहाँ पे हमने देखा है फोर्स की एसआई यूनिट न्यूटन है, डिस्टेंस मीटर, मास केजी। तो यहाँ पे हमने जब इसकी यूनिट डिराइव किया तो यहाँ पे लिख दिया फोर्स के प्लेस पे न्यूटन, डिस्टेंस के प्लेस पे m into distance का मीटर m into m लिख दिया है और मास का केजी। तो जब इसको निकाला तो G is equal to newton metre square over kg square, ये यूनिट ऑफ जी है, यूनिट ऑफ जी। जब भी हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो जी की वैल्यू लेंगे which is experimentally found to be 6.67 into 10 to the power minus 11 newton metre square over kg square. तो ये हमारा एक छोटा सा टॉपिक था जो कि हमने डिस्कस किया universal law of gravitation, जिसे कि हम Newton's law of gravitation कहते हैं कि क्योंकि सर आइजैक न्यूटन ने ही इसको दिया था इस फॉर्मूले को, तो उन्हीं के नेम पे इसको जो है बोला जाता है, ये भी Newton's law of gravitation. तो ये एक छोटा सा टॉपिक है, hope that you all have understood. Next lecture में हम इसी के आगे एक दूसरा टॉपिक डिस्कस करेंगे। Till then thank you and have a nice time.